Hello friends, my name is CA Yogesh Raheja and I welcome you all to our YouTube channel RJR Professional Bulletin. Friends, 15th February 2022 last date है Form 3CEB यानी कि TransferPricingAudit report को फाइल करने। लेकिन काफी टैक्स पेयर्स और प्रोफेशनल की एक क्वेरी आ रही है कि हमें डाउनलोड सेक्शन में 3CEB की ऑफलाइन यूटिलिटी नहीं दिख रही, तो क्या आप NewIncomeTaxPortal पे अभी Form 3CEB file नहीं कर सकते? तो हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आप Form 3CEB को NewIncomeTaxPortal पे कैसे फाइल कर सकते हैं, क्योंकि उसकी ऑनलाइन फैसिलिटी अवेलेबल है। जी हाँ, ऑनलाइन फैसिलिटी अवेलेबल है NewIncomeTaxPortal पे। So let's start with our discussion on Form 3CEB IncomeTaxPortal पे कैसे फाइल करें। सो, सबसे पहले टैक्स पेयर लॉगिन करेगा अपने IncomeTax e filing portal पे। लॉगिन करके वो जाएंगे ई फाइल में। ई फाइल में जाके वो सिलेक्ट करेंगे IncomeTax फॉर्म्स, और IncomeTax फॉर्म्स में जाके उन्हें सिलेक्ट करना है file income tax forms. File income tax forms में जाके आपको एक पेज ओपन होगा जिसमें आपको फॉर्म्स के नेम दिए होंगे कि कौन-कौन से फॉर्म्स अवेलेबल हैं साइट पे। उसमें आपको सिलेक्ट करना है Form 3CEB को, और Form 3CEB को क्लिक करना है आपको फाइल now पे। जैसे ही आप फाइल now पे क्लिक करेंगे आपके सामने एक पेज ओपन होगा जो कि आपको अभी स्क्रीन पे दिख रहा है। इस पेज में आपको दिखेगा आपका पैन क्या है। आप इसमें अपनी फाइलिंग टाइप को सिलेक्ट करेंगे, वो ओरिजिनल है या रिवाइज्ड है। अपना असेसमेंट ईयर सिलेक्ट करेंगे आप। आप इस फॉर्म को उस चार्टर्ड अकाउंटेंट को असाइन करेंगे जो आपके बिहाफ पे Form 3CEB यानी कि टीपी ऑडिट कर रहा है। सो असाइन करेंगे आप चार्टर्ड अकाउंटेंट को। आप कोई सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट अगर पोर्टल से उस चार्टर्ड अकाउंटेंट को देना चाहते हैं तो ऑप्शनल अटैचमेंट यहाँ पे लगा सकते हैं। कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, a confirmation message will appear on the screen कि आपके सीए को रिक्वेस्ट भेज दी गई है टीपी ऑडिट के लिए। उसके बाद क्या होगा, जब आपने यहां से रिक्वेस्ट भेजी, सेम जो आप TaxAudit में करते हैं वही आपको टीपी ऑडिट में करना है। तो जैसे यहां से आपसे रिक्वेस्ट गई तो सीए अब अपना, जिस सीए को आपने टीपी ऑडिट के लिए असाइन किया है, वो सीए अपना प्रोफेशनल अकाउंट लॉगिन करेगा। प्रोफेशनल अकाउंट लॉगिन करने के बाद वो जाएगा पेंडिंग एक्शंस में, और पेंडिंग एक्शंस में जाके वर्क लिस्ट में जाके उसे ये दिख रहा होगा कि आपने कौन सा फॉर्म उसे असाइन किया है। वो यहां आके उस फॉर्म को एक्सेप्ट कर सकता है या रिजेक्ट कर सकता है। सो वो यहां पे उस फॉर्म को एक्सेप्ट करता है, तो एक्सेप्ट करने के बाद एक कंफर्मेशन मैसेज अगेन अब चार्टर्ड अकाउंटेंट को आएगा कि जो फॉर्म आपको असाइन किया गया था उस फॉर्म को आपने एक्सेप्ट कर लिया है। It means अब मुझे 3CEB file करना है। अब मैं दोबारा से पेंडिंग एक्शंस में जाऊंगा, मींस वो चार्टर्ड अकाउंटेंट दोबारा से पेंडिंग एक्शंस में जाएगा, वर्क लिस्ट में जाएगा। आप देख सकते हैं स्क्रीन पे आपको सभी स्क्रीनशॉट दिए गए हैं।
पेंडिंग एक्शंस में जाएगा, वर्क लिस्ट में जाएगा, जहां पहले उसे एक्सेप्ट का बटन दिख रहा था, अब वहां पे उसे फाइल फॉर्म का बटन दिखेगा। मींस अब उसे यह दिखेगा कि उसने अपना फॉर्म फाइल करना है। अब वो क्लिक करेगा फाइल फॉर्म पे। जैसे वो फाइल फॉर्म पे क्लिक करेगा, नेक्स्ट पेज ओपन होगा फॉर्म 3CEB, जिसमें आप नीचे सबमिशन मोड देख सकते हैं ऑनलाइन। आप ध्यान किया होगा आपने तो TaxAudit जब आप थ्री सी ए सी डी या C B C D offline utility से फाइल करते हैं, उस टाइम लिखा होता था सबमिशन मोड ऑफलाइन। यहाँ क्या लिखा हुआ है? ऑनलाइन। इट मींस 3CEB की ऑनलाइन फैसिलिटी पोर्टल पे इनेबल्ड है। क्लिक करेगा चार्टर्ड अकाउंटेंट कंटिन्यू पे। जैसे वो कंटिन्यू पे क्लिक करेगा, फॉर्म 3CEB ओपन हो जाएगा। आपको यहां सिर्फ एक बटन पे क्लिक करना है, let's get started and you will be started to file form 3CEB। आप देखेंगे लेट्स गेट स्टार्टेड पे क्लिक करने के बाद आपके सामने फॉर्म 3CEB ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों आपको ये पता लग रहा होगा कि स्टेप बाय स्टेप आपने कैसे फॉर्म आपके टैक्स पेयर ने आपको असाइन किया, चार्टर्ड अकाउंटेंट ने उसे एक्सेप्ट किया, एक्सेप्ट करने के बाद जैसे उसने फाइल फॉर्म पे क्लिक किया, फॉर्म 3CEB ओपन हो गया। आपको रेडीमेड ऑफलाइन यूटिलिटी अभी नहीं दी गई है, लेकिन ऑनलाइन फैसिलिटी आपके पास है। पॉजिटिव ऑफ टाइम को देखते हुए कि 15 फरवरी 2022 तक आपने इस कंप्लायंस को अचीव करना है, तो आप ऑनलाइन फैसिलिटी के जरिए इस 3CEB को फाइल कर सकते हैं। दैट्स इट दोस्तों, यहां से आपको यह पता लग गया कि आपको फॉर्म 3CEB कैसे फाइल करना है न्यू IncomeTax portal पे। दोस्तों आपको हमारा वीडियो आशा करता हूं अच्छा लगा होगा। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो आप लाइक, कमेंट एंड शेयर जरूर कीजिएगा और ऐसे ही रेगुलर अपडेट्स के लिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं RJR professional bulletin. Thank you so much दोस्तों।